इस वीडियो में हम जम्लों की ट्रांसलेशन सीखेंगे यानि उर्दू जम्लों को हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे या उनका इंग्लिश में तरजमा करेंगे Translation of sentences from Urdu to English Translation of sentences यानि जम्लों का तरजमा करना from Urdu यानि उर्दू से to English अंग्रेजी में यानि उर्दू से English में हमने इनकी translation करनी है Number one खाना खूब चबा कर खाओ खाना खूब चबा कर खाओ इसका translation अगर हम देखें Chew your food well Chew कहते हैं चबाने को Your यानि अपना खाना या your food यानि खाना Well यानि हूब्स या सही से Chew your food well यानि खाना खूब चबा कर खाओ Number two इधर उधर की बातें मत करो इधर उधर की बातें मत करो अब इधर उधर की बातों के लिए अगर हम English में देखें तो हम Idiom का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पे जो है Don't beat about the bush Don't beat about the bush Don't यानि नहीं करो और beat about the bush यानि इधर उधर की बातें तो Don't beat about the bush यानि इधर उधर की बातें मत करो और जो beat about the bush है यह एक Idiom है जिसका हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है Number three दोनों हातों से पक्ड़े रहो Hold with both hands Hold with both hands यानि दोनों हातों से पक्ड़े रहो दोनों हातों से यानि both hands पक्ड़े रहो यानि hold तो hold with यानि पक्ड़े रहो बोथ hands यानि दोनों हातों से Number four इस पेड के पास मत जाओ इस पेड के पास मत जाओ Don't यानि नहीं जाओ Go यानि Don't go यानि जाओ तो don't यानि नहीं Go यानि जाओ Near यानि करीब या पास That tree यानि उस पेड के या उस दरखत के पास तो don't go यानि मत जाओ Near यानि पास That tree यानि उस पेड के पास तो उस पेड के पास नहीं जाओ आगे चलते हैं Number five तफसील के साथ खत लिखो Write यानि लिखो A detailed यानि तफसील के साथ और letter यानि खत तफसील के साथ खत लिखो यानि write a detailed letter Write यानि लिखना A detailed यानि तफसील के साथ Letter यानि खत Number six Coat के button बंद करो Coat के button बंद करो English में इसकी translation क्या होगी Button up your coat Button up यानि button बंद करो Your coat यानि अपने coat के या coat के Button up your coat यानि coat के button बंद करो Number seven Dya gul कर दो Sorry, करो Dya gul करो Dya gul करो अब अगर हम English में translation देखे Put off the lamp Put off यानि gul करो या बंद करो The lamp यानि dya या Bati Put off the lamp यानि dya gul करो Gul करना यानि बजहा देना तो यहां पर तो gul का लफ़ इस्तामाल किया गया है लेकिन put off के लिए हम बुजहा देने का लफ़ भी जो है वो हम English में अगर उसे translate करें तो put off ही हम कहेंगे यानि put off the light या put off the lamp Number eight बच्चे का दिहान रखना बच्चे का दिहान रखना Translation है इसकी Take care of the baby Take care of the baby बच्चे यानि बेबी का दिहान रखना Take care का आप देखें मतलब होता है हम आपस दिहान रखना Of the baby यानि बच्चे का Take care of the baby यानि बच्चे का दिहान रखना तो ये थे कुछ जुम्ले जो आम तौपर हम अपनी डेली लाइफ में भी इस्तमाल कर रहे होते हैं अब आप इस वीडियो को दुबारा देखें और साथ में इन जुम्लों को दोहराईए इस रहां बहुत जल्द उर्दू जुम्लों की इंग्लिश में ट्रांसलेशन सीख जाएंगे और एक और बात बताती चलूँ कि ट्रांसलेशन में हमने सबसे जदर जो ख्याल रखना होता है वो हमने रखना होता है टेंसिस का जब हमें ये मालूम हो जाएगा कि कौन सा टेंस है तो हम उसको बहतर तरीके से ट्रांसलेट कर सकेंगे टेंसिस के ओपर हम और डी वीडियोस कर चुके हैं जो आप देख भी सकते हैं अभी जो हमने ये सारे जमले किया हैं ये सारे के सारे हमारे पास प्रेजन टेंस में थे यानि ये सिंपल प्रेजन टेंस में थे जिसमें एक सिंपल बात की जारी थी इसलिए मैंने बहुत जादा इसमें जमलों को उस तरहां से आपको नहीं समझाया क्योंकि आम प्रेजेंट टेंस या नहीं सिंपल प्रेजेंट टेंस के थे लेकिन जहां पर हम और जुम्लों की बात करेंगे जहां पर टेंस की फर्दर टाइप से स्वाल हो रही है तब वो मैं साथ साथ आपको बताती जाओंगी